नमस्कार, आदाब, hi, hello and welcome to One World News. आप सोच रहे होंगे कि मैं आपको इतनी सारी लैंग्वेजेस में क्यों ग्रीट कर रही हूँ, तो बात ही कुछ ऐसी है, पिछले दो दिन से यानी जब से हमने हिंदी दिवस का सेलिब्रेशन किया है या जब से देश में हिंदी दिवस मनाया गया है, तब से एक ऐसा स्टेटमेंट दिया है हमारे गृह मंत्री amit shah ने, जिससे कि Twitter पे, सोशल मीडिया में और भारत में हर जगह बवाल मचा हुआ है और वही बवाल हमारे ऑफिस तक पहुंच गया। आज सुबह जब हम लोग बात कर रहे थे न्यूज़ रूम में अपनी स्टोरीज लिखने के दौरान, तभी हमारे ऑफिस में ये डिबेट शुरू हो गया कि हिंदी को नेशनल लैंग्वेज बनाना चाहिए या नहीं। हिंदी नेशनल लैंग्वेज अगर बनती है तो इससे बाकी स्टेट्स पर या जो लोग नॉन स्पीकिंग हिंदी वाले हैं उन पर क्या इम्पैक्ट पड़ेगा। तो सवाल यही है, क्या हिंदी है हम? ऐसा देश जो इतना डाइवर्स है, जहाँ पे अलग अलग लैंग्वेजेस हैं, और ये डिबेट हमने जो सोचा था कि कुछ साल पहले हमने ख़त्म कर दी, वो अभी भी चल रही है और इसको एक नया स्पार्क मिला है जब से हमारे गृह मंत्री amit shah ने One Nation One Language की बात करी है। आज हम इसी पे डिबेट करेंगे, इसी पे बात करेंगे और आपसे भी दरख्वास्त है कि आप अपनी राय हमें लाइव सेशन के दौरान दे सकते हैं कि क्या हिंदी को नेशनल लैंग्वेज बनाना चाहिए। इससे पहले कि मैं अंकित और सलील के पास जाऊं, मैं आपको कुछ फैक्ट्स बता देती हूं। हमारे पास कुल बाईस ऑफिशियल लैंग्वेजेस हैं, जिसमें से हिंदी एक है। भारत के पास अपनी कोई नेशनल लैंग्वेज नहीं है। जो मदर टंग है हमारी, जो टोटल मदर टंग जिसमें लोग बात करते हैं, वो हमारे पास सोलह सौ बावन है। amit shah का ट्वीट भी आपको बताते हैं कि उन्होंने आखिर क्या कहा था अपने ट्वीट में, और जब इस स्टेटमेंट पे बवाल मच गया उसके बाद से आ, उनकी पार्टी की तरफ से ये सफाई आई है कि ट्वीट को मिस इंटरप्रिटेट किया गया, वो ब्रॉडर सेंस में बात कर रहे थे। पर मैं आपको पढ़ के बताती हूँ कि जब वो एक समारोह में, दिल्ली के एक समारोह में शामिल हुए जहाँ हिंदी दिवस का सेलिब्रेशन हो रहा था, तो उन्होंने क्या कहा। उन्होंने वहाँ पर हिंदी को नेशनल लैंग्वेज बनाने की बात कही और जो उनका ट्वीट है मैं आपको बताती हूँ ताकि आपको ज़्यादा बेटर अंडरस्टैंडिंग मिल सके कि आखिर उन्होंने क्या कहा था। उन्होंने लिखा, आज दिल्ली में आयोजित हिंदी दिवस समारोह दो हज़ार उन्नीस में भाग लिया। भारत की अनेक भाषाएं और बोलियां हमारी सबसे बड़ी ताकत हैं, लेकिन देश की एक भाषा ऐसी हो जिससे विदेशी भाषाएं हमारे पर हावी ना हों, इसलिए हमारे संविधान निर्माताओं से एक मत से हिंदी को राजभाषा के रूप में स्वीकार स्वीकार किया है। तो इस एक ट्वीट से बहुत ज़्यादा बवाल मच गया। सबसे पहले बात अंकित से करेंगे। तो अंकित, जैसा कि मैंने इंट्रोडक्शन में बताया कि हम इस तरह की बात करें, तो आप क्यों ये तर्क दे रहे हैं कि हिंदी को नेशनल लैंग्वेज बनाना चाहिए या one language one nation one language के लिए आप आप कह रहे हैं कि आप उसकी तरफ से, तो क्या है, क्यों ऐसा होना चाहिए?
देखिए, बड़े ही सिंपल टर्म्स में बताता हूँ मैं। हर देश की एक पहचान होती है। हमारी पहचान बहुत सारी चीज़ों से होती है और अ, बहुत सी चीज़ें जो हैं वो हमारी नेशनल है, चाहे वो फ्रूट हो या फिर एनिमल हो या फिर बर्ड्स हो, बहुत सारी चीज़ें हैं जो हमारी नेशनल कोई एक स्थापित है।
हम्म
लेकिन जब भाषा की बात आती है, भले ही हम एक बहुत ही डाइवर्स कंट्री हैं, सोलह सौ से ज़्यादा लैंग्वेजेस बोले जाते हैं, मदर टंग्स हैं सोलह सौ से ज़्यादा, और लैंग्वेजेस बाईस ऑफिशियल हैं, लेकिन एक कोई पहचान होनी चाहिए, एक पहचान जो देश को इंटरनेशनली रिप्रेजेंट कर सके कि हाँ भाई इंडिया के लिए हिंदी जो है ये सबसे ज़्यादा बोली जाती है, इंडिया की पहचान हिंदी हो, तो एक पहचान बन सके देश के लिए।
हम्म हम्म
और जो इंटरनेशनली भारत की जो इमेज है, चाहे वो यूनाइटेड नेशन में को लेकर हो, यूनाइटेड नेशन की भी बात मैं बताऊंगा आगे, तो इसको लेकर मुझे लगता है कि हिंदी को जो है वो बना देना चाहिए।
तो आपको लगता है कि हिंदी को हमारा नेशनल लैंग्वेज घोषित कर देना चाहिए।
बिल्कुल।
सलील, जैसा कि अंकित ने कहा कि एक पहचान नहीं है हमारे पास, हम इंटरनेशनल लेवल पर जाकर अपनी एक पहचान नहीं बता पाते, जैसे अलग अलग कंट्रीज़ के पास अपनी एक नेशनल लैंग्वेज है, हमारे पास नहीं है। तो ऐसे में क्योंकि हिंदी सबसे ज़्यादा बोली जाती है तो हिंदी को ही नेशनल लैंग्वेज बनाना चाहिए। क्या लगता है आपको कि ये सही है?
देखिए, जब आप बोल रहे हैं कि हिंदी को नेशनल लैंग्वेज बनाना चाहिए क्योंकि आप उसे एक दर्जा देना चाह रहे हैं फॉर एज अ कॉमन, एक जो कॉमन मीडियम बाहर निकल कर आए कम्युनिकेशन के लिए, ठीक है।
हम्म हम्म
आप बिल्कुल एक ये आपका जो ये पर्सपेक्टिव है ये बहुत ही नॉर्थ इंडिया से काफ़ी बाइस्ड है। आपको देखिए, आपको ये बात रिकग्नाइज करनी चाहिए कि हमारे यहाँ हमारे देश में इतने सारे स्टेट्स हैं, पर हिंदी मेजरली सिर्फ दस स्टेट्स में बोली जाती है, जिसे हम हिंदी बेल्ट बोलते हैं, ठीक है। तो आप अगर आप ऐसा एक डिसीजन ले रहे हैं तो आपको पहले ये सोचना पड़ेगा कि अगर आप एक चीज़ लैंग्वेज को ऑफिशियल लैंग्वेज बना रहे हैं तो आप बाकी how will you get other people, और लोगों को उस प्लेटफॉर्म पर आप कैसे लाएंगे कि जहाँ पे वो उस लैंग्वेज से रिलेट कर पाए और आप उसको समझ पाए, ठीक है। अब हम बात, जब ये जो मुद्दा है ये मुद्दा नया नहीं है, ये मुद्दा बहुत पुराना है, ठीक है। तो नाइनटीन थर्टी सेवन में जब हमारा संविधान लिखा जा रहा था तब भी ये बात उठकर आई थी कि हिंदी को नेशनल लैंग्वेज बनाना चाहिए या नहीं बनाना चाहिए। तो जब हमारा कॉन्स्टिट्यूशन ड्राफ्ट हो रहा था तभी से ये बात होती आ रही है और नाइनटीन फोर्टी नाइन में ये डिसीजन लिया गया था कि हम हिंद हम अपना संविधान इंग्लिश और हिंदी दोनों में लिखा जाएगा, अ, मतलब उसकी इंग्लिश और हिंदी दोनों में प्रेजेंट होगा और कोई भी बाईस नेशनल ऑफिशियल लैंग्वेजेस रिकग्नाइज हो जाएंगी पर कोई भी नेशनल लैंग्वेज नहीं होगी, ताकि कोई भी स्टेट ऐसा ना फील करे कि उनकी लैंग्वेज हिंदी के आगे कम पड़ रही है।
कम पड़ रही है।
हाँ जी, बिल्कुल।
हम्म तो अ, सलील, जैसा, हाँ बिल्कुल अंकित आप कुछ कह रहे थे,
हाँ जी, मैं कह रहा था कि ये तर्क तो कभी दिया ही नहीं गया कि हम किसी और लैंग्वेज को अ, अ, नीचा दिखाना चाहते हैं या फिर ऐसा करना चाहते हैं कि वो कम मीनिंगफुल हो।
नीचा दिखाया। हम्म
हमारी बस अ, मैं सिर्फ इस चीज़ की वकालत कर रहा हूँ कि हमारे देश की एक पहचान हो जाए, अ, ताकि जो पूरे इंडिया में कोई एक लैंग्वेज हो इंडिया की, जो हर जगह अगर कोई इंसान जाता है तो उस लैंग्वेज के ज़रिए कम्युनिकेट कर सके। अब अब आप कहेंगे कि इंग्लिश, इंग्लिश मैं
बिल्कुल अंकित, मैं आपको यहीं पे रोकना चाहूँगी। जैसे आपने अभी इंग्लिश और हिंदी की बात करी, तो इसी से मेरा अभी हमने इंग्लिश और इधर हिंदी की बात करी, आ, सवाल यह है कि ये लड़ाई जो है हिंदी को नेशनल लैंग्वेज बनाने की, ये हिंदी और इंग्लिश के बीच में नहीं है।
जी नहीं, बिल्कुल।
बिल्कुल, है ना। तो let's be clear कि हम हिंदी इंग्लिश की बात नहीं करें, हम बात करें कि क्या हिंदी को नेशनल लैंग्वेज बनाना चाहिए।
अच्छा, ए
तो इसी से जुड़ा सवाल भी था, आपने जैसे कहा कि हमारे को एक पहचान मिलनी चाहिए, आपने कहा कि हम किसी लैंग्वेज को नीचा नहीं दिखा रहे।
हम्म
दो हज़ार उन्नीस जून में एक क्लॉज आया था जिसके मुताबिक ये कहा गया कि हिंदी को बाकी स्टेट्स में भी पढ़ाना मैंडेटरी होना चाहिए, जिसके बाद भी बहुत क्रिटिसिज्म हुआ गवर्नमेंट का, और स्पेशली सदर्न स्टेट से।
हम्म हम्म हम्म।
तो अंकित, आपको नहीं लगता कि हमें इम्पोज नहीं करना चाहिए?
देखिए, इम्पोज करने की बात तो मैं अभी भी नहीं कह रहा, मैं तो कह रहा हूँ वो जो पॉलिसी, जिस पॉलिसी की आप बात कर रहे हैं वो पॉलिसी गलत थी। आप किसी को इम्पोज नहीं कर सकते, वो पॉलिसी गलत थी, मैं मानता हूँ।
हम्म
लेकिन यहाँ बात हो रही है कि भारत को एक पहचान मिले, और वो कैसे मिलेंगे? अगर आपको किसी देश में आ, ये निकालना हो कि इस देश की नेशनल लैंग्वेज क्या होनी चाहिए, क्या पैमाना होगा?
हम्म
पैमाना यही होगा कि इस देश में जो जि, जिस लैंग्वेज को सबसे ज़्यादा बोला जाता है उसी लैंग्वेज को नेशनल लैंग्वेज बनाए।
हम्म
अगर आप देखें डेटा में मेरे पास है, इकतालीस परसेंट ऐसे लोग हैं जो फर्स्ट टाइम जो इन जिनकी फर्स्ट लैंग्वेज है हिंदी, और ओवरऑल अगर देखें तो तिरपन प्रतिशत लोग जो है पूरे देश में तिरपन प्रतिशत लोग हिंदी भाषा बोलते हैं।
हम्म हम्म वो हम्म तो आप ये कह रहे हैं कि अगर तिरपन प्रतिशत लोग हिंदी बोलते हैं तो ऐसे में
और अब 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 ये भी बता दूं, इसमें जो जो सेकंड सबसे ज़्यादा बोले जाने वाली भाषा है ओवरऑल वही इंग्लिश, वह बारह बारह प्रतिशत।
हम्म
लेकिन फर्स्ट टाइम इंग्लिश को सिर्फ जीरो परसेंट जीरो दो दशमलव मतलब zero point zero two percent लोग ही फर्स्ट टाइम इंग्लिश स्पीकर हैं। और ये डेटा थोड़ा पुराना है, उस दो हज़ार एक के सेंसस डेटा के हिसाब से मैं बता रहा हूँ। कोई नई डेट कोई नई डेटा है नहीं हमारे पास, कोई आ, ऐसी आ,
तो आप कह रहे हैं कि सेंसस अपडेट नहीं हुआ है, पर पुराने डेटा के हिसाब से तिरपन प्रतिशत लोग ऐसे हैं जो हिंदी बोलते हैं, तो इसलिए हिंदी को नेशनल लैंग्वेज होना चाहिए।
हाँ। अब अब आप आएंगे साउथ के लैंग्वेजेस की, उनको क्यों नहीं प्रायोरिटी दे रहे, मैं बताता हूँ।
बिल्कुल।
हिंदी के बाद जो सबसे ज़्यादा बोले जाने वाली भाषा है वह बंगाली, फर्स्ट टाइमर की मैं बात कर रहा हूँ, आठ दशमलव दस प्रतिशत।
हम्म
उसके बाद तेलुगु सात दशमलव उन्नीस, मराठी छः दशमलव निन्यानवे, तमिल पाँच दशमलव नौ एक, उर्दू पाँच, और इस तरीके से फिर कन्नड़, गुजराती, उड़िया, मलयालम मलयालम और फिर इंग्लिश, जैसा कि मैंने zero point zero two percent. तो अब देखिए कितना बड़ा अंतर है, एक तरफ इकतालीस परसेंट, एक तरफ पाँच छः सात। तो मेरे ख्याल से ये पैमाना सही है। और
तो आप कहते हैं कि हमें बस इस एक पॉइंट से कि वो तिरपन प्रतिशत लोग फर्स्ट टाइम हिंदी बोलते हैं, इसलिए हमें उसे नेशनल लैंग्वेज डिक्लेयर करना चाहिए।
जी हम्म
सलीम, मैं आपके पास आऊँगी कि इन्होंने कहा कि तिरपन प्रतिशत लोग जो हैं वो पहली बार हिंदी बोलते हैं, तो ऐसे में हिंदी को ये आ, आ, बोल सकते हैं कि मिल जाती है कि आपको उसको हिंदी को हम नेशनल लैंग्वेज डिक्लेयर कर सकते हैं। इस पर क्या कहना चाहेंगे आप?
पहली बात तो मैं बात करना चाहूँगा कि पहचान क्या है, ठीक है। आपके लिए शायद आपकी भाषा हिंदी आपके आपका आपकी पहचान हो। मैं मेरे को भी जैसे हिंदी मेरे को आती है तो मेरी भी शायद पहचान हिंदी है, पर क्या वो लोग जो जो हिंदी से बिल्कुल फेमिलियर भी नहीं है, जब आप आप उन्हें बोलना चाहें कि उनकी पहचान हिंदी है तो वो कैसा फील करेंगे? आपने ये सोचा है? अगर आप बोल रहे तिरपन परसेंट लोग इस भाषा से फेमिलियर हैं, वो बात करते हैं, जानते हैं, पर अभी भी आज आधे आधे से थोड़े कम ही लोग हैं जिनको इस भाषा का बिल्कुल ही आइडिया नहीं है, ठीक है। तो जब आप इतना बड़ा वर्ड पहचान, आप किसी की पहचान आइडेंटिटी से लिंक करना चाह रहे हैं एक भाषा को, पहले तो मैं पूछना चाहूँगा कि पहचान होने की ज़रूरत ही क्या है? क्या ये इस बात में भी खूबसूरती नहीं है कि हमारे देश में इतने अलग अलग अन्य कल्चर्स हैं, तो हमारी एक कोई पहचान नहीं, हम there is unity in diversity. Diversity में जब यूनिटी है तो हमें शायद इसी बात में खूबसूरती देखनी चाहिए कि हमारे यहाँ कोई एक कल्चर डोमिनेंट नहीं है।
हम्म हम्म
और मैं सबसे बड़ा सवाल मेरा आपसे ये है कि आप नेशनल लैंग्वेज हिंदी को अगर आप घोषित करते हैं तो आप उससे क्या अचीव करना चाहते हैं और उसकी ज़रूरत इतनी डायर ज़रूरत क्या है उस भाषा की?
तो
अचीव करने की बात तो मैंने पहले भी बताया कि पहचान, और अब ये बताऊंगा कि पहचान क्यों ज़रूरी है। आपने ये सवाल किया कि पहचान हमारे लिए क्यों ज़रूरी है, हिंदी को पहचान क्यों बनाए। सबसे पहली बात और सबसे अहम बात, नेशनल यूनिटी प्रमोट हम नहीं कर पाते हैं जब तक हमारे पास एक नेशनल लैंग्वेज नहीं होगी। अभी हमारे पास कोई नेशनल लैंग्वेज नहीं है, इस तरीके से नेशनल यूनिटी प्रमोट नहीं हो सकती है। मैं आपको छोटा सा एग्जांपल देता हूँ। फिलहाल दो हज़ार सात से हम कोशिश कर रहे हैं कि यू एन में अभी फ़िलहाल वहाँ छः ऑफिशियल लैंग्वेजेस बोले जाते हैं यू एन में। वो Mandarin Mandarin Chinese, Arabic, English जो ब्रिटिश इंग्लिश है, या फिर रशियन, फ्रेंच, ये सारी भाषाएं जो है वहाँ की ऑफिशियल लैंग्वेज है। हम दो हज़ार सात से ही कोशिश कर रहे हैं कि हिंदी को भी वहाँ पर सातवें लैंग्वेज के रूप में शामिल किया जाए, लेकिन नहीं हो पा रही। क्यों? क्योंकि हमारे पास खुद की ही एक पहचान नहीं है लैंग्वेज को लेकर, एक नेशनल लैंग्वेज नहीं है हमारे पास। जब भी हमारे लोग वहाँ जाते हैं कि भैया नेशनल लैंग्वेज बनाई जाए हिंदी, तो वो लोग कहते हैं जब आपकी देश की ही नेशनल लैंग्वेज नहीं है तो आप कैसे यूनाइटेड नेशन में इसे थोपना चाहते हैं।
हम्म
लेकिन मैं आपको बता दूं, सुषमा स्वराज जब विदेश मंत्री थी तो उन्होंने बताया था कि, और खुलेआम पार्लियामेंट में यहाँ तक उन्होंने कहा था कि वो लगभग चार सौ करोड़ रुपए खर्च करने को तैयार है हर महीने अगर यूनाइटेड नेशन जो है वो हिंदी को ऑफिशियल लैंग्वेज बनाता है। और ये क्यों क्यों आप सोच रहे हो क्यों भाई हम इतना पैसा खर्च करें? इसलिए क्योंकि इंटरनेशनली अगर आप देखिए इंडिया के रिलेशन जो है पिछले हाल फिलहाल इंटरनेशनली डिप्लोमेटिक रिलेशंस कई देशों के साथ सुधरे, और अगर इंडिया को पहचान मिल जाती है, यूनाइटेड नेशन बहुत बहुत बड़ा संघ है ये, पूरे लगभग एक सौ तिरानवे देश उसमें है, अगर उसमें सिर्फ छः अभी तक ऐसी लैंग्वेजेस हैं जो ऑफिशियल लैंग्वेज है, अगर इंडिया की लैंग्वेज वहाँ चली जाती है, ये कितनी बड़ी अचीवमेंट।
काफ़ी सुधार हुआ है उनमें जी। हम्म सलील, जैसे अंकित ने अचीवमेंट की बात करी, पर ये पहले देश का मुद्दा है, इससे देश के लोगों को दिक्कत नहीं होनी चाहिए। हम यू एन पे तब जाएंगे जब देश में एक आ, मेरे हिसाब से सहमति बनेगी लैंग्वेज को नेशनल लैंग्वेज डिक्लेयर करने की। आप ही के इस सारे जितने भी आपने मुझे सेंसेस दिए या जो भी डेटा दिया उससे रिलेटेड है। कर्नाटका सी एम ने ये कहा, जैसे ही इस लैंग्वेज के ऊपर बात कही, जैसे ही amit shah का ये बयान आया, उन्होंने कहा कि वॉर क्राई जैसी सिचुएशन है नॉन हिंदी स्पीकिंग के लिए, तो उनको कहीं ना कहीं एलिनिएट फील होगा।
हम्म
बल्कि हमारा संविधान ये नहीं कहता। आर्टिकल उनतीस के तहत आ, सारे जितने भी हमारे सिटीजन्स हैं उनको ये राइट है कि वो कोई भी लैंग्वेज, कोई भी स्क्रिप्ट को फॉलो कर सकते हैं। तो ऐसे में अगर हमने हिंदी को नेशनल लैंग्वेज बनाया तो जितने भी गवर्नमेंट काम होंगे, जितने भी ऑफिशियल काम होंगे, उसमें हिंदी का इस्तेमाल किया जाएगा। उस पर क्या कहना चाहेंगे आप दोनों?
पहले तो आपसे मैं अंकित जी से कुछ बातें करना चाहूँगा जो उन्होंने पहले बातें करी थी।
हम्म
सबसे पहली बात तो नेशनल यूनिटी की, अंकित जी ने आगे आके बोला कि नेशनल यूनिटी के लिए एक भाषा का होना बहुत ज़रूरी है। मैं उन्हें याद दिलाना चाहूँगा कि जब हमारा कॉन्स्टिट्यूशन ड्राफ्ट हो रहा था और बात हुई थी हिंदी को नेशनल लैंग्वेज बनाने की, हमारे कॉन्फ्लिक्ट जो था वो इस हद तक बढ़ गया था कि इतनी बात हो गई थी कि हमारी कंट्री डिवाइड होने वाली थी हिंदू हिंदी हिंदी स्पीकिंग और नॉन हिंदी स्पीकिंग में। तो आप ये भी समझिए, आप नेशनल यूनिटी की जगह अगर आप कह रहे हैं एक भाषा लाकर आप नेशनल यूनिटी लाएंगे, वो तो बहुत ही अजीब बात हुई, क्योंकि हमारा देश टूटते टूटते बचा है आ, क्योंकि एक लैंग्वेज के चक्कर में अगर एक लैंग्वेज इम्पोज हो रही है तो आप ये देखिए कि उसके बाकी स्टेट्स पे क्या रिपरकशंस आ रहे हैं, और ऐसे में आप नेशनल यूनिटी कैसे अपहोल्ड करना चाह रहे हैं। ठीक है,
अंकित, रिपरकशंस की बात हुई, अगर बात की जाए कुछ पिछले डाटास को देखा जाए, कुछ भी देखा जाए तो इस डिबेट की वजह से काफ़ी प्रोटेस्ट हुए थे और कई इसमें मतलब ऐसा नहीं था कि लोगों का काफ़ी नुकसान भी हुआ था।
हम्म हम्म हम्म
तो क्या लगता है आपको कि ऐसा करने से इंडिया में अनरेस्ट जैसी सिचुएशन होगी, तो इस टॉपिक को छूना ठीक रहेगा?
देखिए, सबसे सबसे बड़ी बात, और मैंने पहले भी कहा था कि हम सिर्फ हिंदी को नेशनल लैंग्वेज बनाने की बात कर रहे हैं, ये तो कह ही नहीं रहे कि किसी और लैंग्वेज को हम डिमीन करना चाहते हैं या फिर जो लोग उस दूसरे लैंग्वेजेस बोलते हैं, बंगाली, कन्नड़, तमिल, तेलुगु, जो भी डिफरेंट, मलयालम, जो भी लैंग्वेजेस बोलते हैं, उन पर किसी तरह का अटैक है या फिर उनकी लैंग्वेजेस पर किसी तरह का अटैक है। हम ऐसा थोड़ी कह रहे हैं कि जो भी काम है वहाँ की वो सिर्फ हिंदी में ही होनी चाहिए, ऐसा तो कहीं नहीं रहे।
तो अपोजिशन अपोजिशन का कहना है अपोजिशन का कहना है कि इंडिया जो है वो हिंदी और हिंदूज से बड़ा है, तो हम इस इस चीज़ से बाहर आएँ और क्यों हिंदी और हिंदूज को प्रमोट कर रहे हैं, इस पे I want your statements.
मैं ए, एक छोटा सा एग्जांपल देना चाहूँगा इससे पहले कि हम यहाँ पर आएँ।
हम्म
चाइना अभी one of the most emerging countries, economically भी काफ़ी स्ट्रॉन्ग है, और अगर अमेरिका को कोई टक्कर दे रहा है पूरे विश्व में इंटरनेशनल फ्रंट पर, वो चाइना दे रहा है।
हम्म
चाइना की मैं एक बात बताता हूँ, वहाँ पर मैंडरीन बहुत ज़्यादा बोली जाती है, लेकिन फिर भी बहुत सारे लोग हैं जो मैंडरीन नहीं बोलते, दूसरी भाषा बोलते हैं। चाइनीज़ गवर्नमेंट ने क्या कहा है क्या कहा है कि दो हज़ार बीस तक वहाँ पर मैंडरीन जो है वो अस्सी प्रतिशत से ज़्यादा लोग वो वहाँ पॉपुलर करना चाहते हैं, ताकि अस्सी प्रतिशत से ज़्यादा लोग मैंडरीन बोले।
हम्म
इससे क्या होता है, एक यूनिटी होती है, कम्युनिकेशन प्रॉब्लम नहीं होती, और बहुत सारी चीज़ें जो ऑफिशियल चीज़ें होती हैं, ड्राफ्ट्स वगैरह, बहुत सारी चीज़ें, उसमें बहुत मदद मिलती है। और ट्रांसलेशन वगैरह बहुत अलग अलग जगह पे ट्रांसलेट करना होता है, तो कहीं ना कहीं इकोनॉमिकली भी हमारे लिए ये फ़ायदेमंद होगा अगर एक लैंग्वेज हम बना देते हैं।
जैसा कि उन्होंने कहा, तो सलील, उस पर इकोनॉमिकली हमें किस तरह से मदद कर सकते हैं वन नेशन वन लैंग्वेज?
आप आपने जैसे चाइना का एग्जाम्पल लिया, मैं पहले आपको ये बताना चाहूँगा कि हमारा संविधान की सबसे खास बात यही है कि वो मेंशन करता है कि हम सेक्युलर हैं, हम सारे लैंग्वेजेस, रिलीजन सबके लिए बहुत अकोमोडेटिंग है, और इस बात को मद्दे नज़र रखते हुए हम आगे बढ़ना चाहेंगे कि क्योंकि हम सेक्युलर हैं, हम एक नेशनल लैंग्वेज ऐसे इम्पोज नहीं कर सकते हैं, क्योंकि यही हमारे देश की सबसे खास बात है।
हम्म हम्म
अब आप एक जूता एक साइज़ का, आप सौ आप ये नहीं आप एक्सपेक्ट कर सकते कि वो एक साइज़ का जूता सौ लोगों को पूरा आएगा, और आप उस एक जूते को मॉडल साइज कहना चाह रहे हैं।
हम्म
ये सरासर बहुत ही गलत बात है। और जहाँ तक बात आती है यू एन की, ठीक है, आप लगाइए अगर आप पहचान किसी चीज़ की बना रहे हैं तो आप किस बेसिस पे बना रहे हैं और इसकी ज़रूरत भी है।
बिल्कुल है। जैसा कि मैंने पहले भी,
आप आप बताइए, अगर आप अगर हिंदी यू एन में आ गई ऑफिशियल लैंग्वेजेस में तो आप उससे क्या अचीव करेंगे?
देखिए कुल
और आप बताइए कि आपके हिसाब से हमारे देश में क्या जो वहाँ पे लाभ है वो हमारे यहाँ पे जो अनरेस्ट होगा उसके लिए वर्थ it है?
क्या अनरेस्ट होगा, ज़रा आप मुझे ये बताइए, क्या अनरेस्ट हो सकता है अगर हिंदी को हम नेशनल लैंग्वेज बनाएं? क्या अनरेस्ट हो सकता है, इससे क्या प्रॉब्लम हो सकती है? ये नहीं कहा जा रहा किसी और को कि हम आप हिंदी ही बोलिए, आप मलयालम ना बोलिए, आप तेलुगु ना बोलिए, आप कन्नड़ ना बोलिए, ये कहीं नहीं कहा जा रहा। हम सिर्फ नेशनल लैंग्वेज इसलिए बनाना चाहते हैं ताकि इंटरनेशनली देश को फ़ायदा हो। मैं आपको बता दूं कि सिर्फ ऐसा नहीं है कि सिर्फ इंडिया में ही हिंदी बोली जाती है, फिजी की भी ऑफिशियल लैंग्वेज है Hindi, Mauritius, Trinidad and Tobago, Guyana, इन सब जगह पर हिंदी बोली जाती है।
हम्म
और इनफैक्ट जो नेपाल के वाइस प्रेसिडेंट हैं उन्होंने भी कहा था कि वो सपोर्ट करते हैं कि यूनाइटेड नेशन में हिंदी जो है वो सेवेंथ भाषा बने।
हम्म तो ऐसे में मैं आप दोनों से लाइक हम हम डिबेट के आखिर के सेशन में पहुंच रहे हैं।
जी।
हमने यू एन के ऊपर बात करी, हमने बात करी कि पॉलिटिकल अनरेस्ट हो सकता है, कंट्री में अनरेस्ट हो सकता है।
हम्म।
मैं क्लोजिंग स्टेटमेंट्स चाहूँगी कि अ, अगर हम हिंदी को एज हिंदी हैं हम जैसा नेशन की बात करते हैं या हम One Nation One Language की बात करते हैं, तो क्या उसके बेनिफिट्स हैं और क्या उसके रेपरकशंस हैं।
हम्म। हम्म।
मैं दर्शकों को ये चाहती हूँ कि उनको पता हो ताकि वो खुद डिसाइड कर सके और हमें अपनी राय दे सके कि क्या हिंदी को नेशनल लैंग्वेज बनाना चाहिए या नहीं, और अगर हम बनाते हैं तो हमारे पास क्या बेनिफिट्स होंगे, और अगर हम नहीं बनाते हैं और अगर हम बना देते हैं तो क्या रेपरकशंस हो सकते हैं, जिसको मद्देनज़र रखते हुए ही ये डिसीजन लेना चाहिए।
हम्म।
अगर हम हाल फिलहाल की बात करें, हम हम अपने पास्ट के बारे में बात करें, तो इस एक डिसीजन से काफ़ी अनरेस्ट देखने को मिला था देश में, और लोग, चाहे वो ट्विटर हो, सोशल मीडिया हो, लोग इस चीज़ से खुश नहीं हैं। उनको ऐसा लग रहा है कि हिंदी उन पर थोपी जा रही है, स्पेशली वो स्टेट्स जहाँ पे हिंदी नहीं बोली जाती। तो क्लोजिंग स्टेटमेंट्स फटाफट सलील कि अगर हम हिंदी को लैंग्वेज बनाते हैं नेशनल लैंग्वेज, तो क्या रेपरकशंस हो सकते हैं?
जो रेपरकशंस हमने संविधान के टाइम पे देखे थे और तब से देखते हुए आ रहे हैं कि जब भी हिंदी की बात होती है हमेशा अनरेस्ट होता है, क्योंकि जैसे स्टेट्स जैसे तमिलनाडु हो गया, कर्नाटका हो गया, जहाँ पे हिंदी स्पीकिंग पॉपुलेशन ही नहीं है, बहुत ही माइनर है। ऐसे में अगर आप पूरे देश के लिए वन साइज फिट ऑल वाली आइडिया के साथ चल के आप उनको रिप्रेजेंट के लिए उनकी पहचान हिंदी से जोड़ेंगे तो ये बहुत ही प्रॉब्लमेटिक बात है। आप ऐसा नहीं कर सकते। और सबसे बड़ी बात यह है कि तब जब से हमारा संविधान बना है और अब तक हमारा काम चलता आ रहा है बिना किसी नेशनल लैंग्वेज के, तो अब ऐसी ज़रूरत क्या आ गई है कि हमें इतनी इतने अनरेस्ट के लिए और जिन लोगों की पहचान हिंदी से है भी नहीं उन्हें हिंदी से जोड़ने की ऐसी क्या ज़रूरत आ गई है?
हम्म अंकित, आप आपसे आखिरी क्लोजिंग स्टेटमेंट्स कि अगर बनाते हैं तो क्या बेनिफिट्स हैं?
जी बिल्कुल। अभी अभी सलील ने कहा कि हमारा काम इतने दिनों से चलता आ रहा है, लेकिन अब हमें काम नहीं चलाना है, अब हमें आगे बढ़ना है, देश विदेश में अपनी पहचान और बढ़ानी है। जो पिछले लगभग सात आठ सालों में हम आगे बढ़े हैं इंटरनेशनली, हमें और आगे बढ़ना है। और वो कैसे बढ़ेंगे? जब यूनिटी होगी हमारे देश में। यूनिटी कैसे बढ़ेगी? जब कम्युनिकेशन जो है वो एक बिल्कुल साधारण तरीके से कम्युनिकेशन किया जा सकेगा, लोग हर जगह जो है बातें कर सकेंगे। जब इंटरनेशनली हमारी लैंग्वेज को पहचान मिलेगी, जब पूरे विश्व को पता चलेगा, एक सौ तिरानवे कंट्रीज़ को पता चलेगा कि हिंदी भी एक ऑफिशियल लैंग्वेज है यूनाइटेड नेशन में, और वो कैसे होगा? वो इस तरीके से होगा।
तो ये सलील और अंकित की राय थी और ये हमारे ऑफिस में भी सुबह से चल रहा है कि क्या हिंदी को लैंग्वेज बनाना चाहिए, नेशनल लैंग्वेज बनाना चाहिए या नहीं। बहुत बहुत धन्यवाद, आप दोनों ने अपने विचार हमारे साथ शेयर करे और इस पर रिसर्च करी।
जी जी।
जो फैक्ट्स हमने आपको बताया कि तिरपन प्रतिशत लोग ऐसे हैं जो कि दो हज़ार एक का डेटा कहता है जो कि उनकी फर्स्ट स्पीकिंग लैंग्वेज हिंदी है।
हम्म हम्म हम्म।
लेकिन अगर हम बात करें पॉलिटिकल अनरेस्ट की या कंट्री अनरेस्ट की, तो हिंदी का मुद्दा जब भी उठता है तब तब देश में अनरेस्ट देखने को मिलता है। ऐसे में बहुत ज़रूरी है कि सरकार अगर इसके तरफ कोई कदम बढ़ा रही है तो वो हर चीज़ को मद्देनज़र रखे। प्लस बात आई amit shah के बयान की, तो मैं हम लोग आपसे दरख्वास्त करेंगे कि आप उसको जाके Twitter पे पढ़े कि उन्होंने एक्चुअली क्या कहा था। वन लैंग्वेज वन नेशन की बात कही थी, पर उन्होंने ये कहा था कि हमारी सबसे बड़ी ताकत ही यही है कि हमारे पास अनेक भाषाएं और बोलियां हैं। तो उसको मिस इंटरप्रिटेट किया गया, अपोजिशन क्या कह रहा है वो सब अलग की बात है, पर एज एन इंडिविजुअल भी हमें इस बात की समझ होनी चाहिए कि आखिर अगर हिंदी को नेशनल लैंग्वेज बनाया जाता है तो उसके रेपरकशंस और बेनिफिट्स क्या होंगे। आज के लिए फ़िलहाल इतना ही। मैं आपसे दरख्वास्त करूंगी, आपके पास कोई सजेशंस हैं और आप भी हमें वोट करके बताना चाहते हैं तो आप हमें कमेंट सेक्शन पर जाके बता सकते हैं। और अगर आप ये रिकॉर्डेड वीडियो देखना चाहते हैं या आप बाद में इस वीडियो को देखना चाहते हैं, अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करना चाहते हैं, तो आप हमारे यूट्यूब चैनल पर जाके इसको देख सकते हैं। और प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। धन्यवाद।